हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। आज की इस वीडियो से मैं आप लोगों के लिए DSSSB PRT, TGT और PGT post में जो आपका जनरल पेपर पूछा जाता है, जनरल पेपर यानी कि पार्ट ए के अंदर जो हमसे मैथ्स पूछी जाती है, इसकी मैं एक स्पेशल सीरीज़ आप लोगों के साथ शुरू कर रही हूँ, जिसके अंदर हमसे मैथ्स के अंदर, गणित के अंदर जो भी टॉपिक यहाँ पे पूछे जाते हैं उसके हम ट्रिक वाइज क्लास यहाँ पे देखने वाले हैं। अगर देखिए आपका यहाँ पे मैथ्स का बैकग्राउंड नहीं भी होता है तो भी आपको यहाँ पे PRT में मैथ्स के क्वेश्चन जो है वो करने होते हैं। साथ ही साथ सेम आपको यहाँ पे अगर TGT में आपका कोई और सब्जेक्ट है मेन, फिर भी आपको जनरल पार्ट में मैथ्स जो है यहाँ पे करनी होती है और 20 नंबर की मैथ्स आपसे पूछी जाती है, जो कि आपके एक तरीके से सिलेक्शन में एक डिसाइडिंग फैक्टर रहता है। तो देखिए आज की सीरीज से मैं आप लोगों का डे वन यहाँ पे शुरू कर रही हूँ और अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर देखे होंगे तो हमें यहाँ पे एक टॉपिक पूछा जाता है जो कि यूनिट डिजिट से रिलेटेड है और इस तरीके का क्वेश्चन आपने देखा होगा, यहाँ पे बीच में ऐड का साइन लगा के क्वेश्चन को लंबा कर दिया जाता है। अब ये यूनिट डिजिट के क्वेश्चंस के लिए आपको क्या चीज़ें सीखनी है और बस इस ट्रिक के माध्यम से यूनिट डिजिट का कोई भी क्वेश्चन आप जल्द से जल्द यहाँ पे सॉल्व कर पाएंगे। बस आपको इस छोटे से वीडियो में बने रहना है और इस वीडियो के बाद आपका ये टॉपिक यहाँ पे आपके एग्जाम के लिए क्लियर हो जाएगा। अगर आप DSSSB exam की तैयारी कर रहे हैं, चाहे PRT, TGT या PGT, तो ये जनरल वाला पार्ट आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब देखिए जैसे कि मैंने कहा कि यूनिट डिजिट के क्वेश्चन आपके बनते हैं और यूनिट डिजिट के लिए एक टेबल और नीचे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों के लिए तैयार किया है। जैसे कि यहाँ पे देखिए यूनिट डिजिट में होता क्या है कि आपके पास कोई भी अगर नंबर लिखा हो तो आपको उसके लास्ट नंबर पे फोकस करना होता है और उसके ऊपर कुछ ना कुछ यहाँ पे पावर होती है। अब अगर मैं इसे पावर के हिसाब से खोलने लग जाऊं, इसकी पावर 71 दे रखी है, या फिर आप नीचे देख लें तो 400 से ऊपर आपकी पावर दे रखी है। अब ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे हल करेंगे? अब ये टेबल जो बना रखी है वो आपकी कहाँ से कहाँ तक है, 2 से लेकर 9 तक के नंबरों की ये टेबल आपकी तैयार की गई है। और यहाँ पे ये जो लिखा गया है इसका मतलब है 2 की पावर 1, 2 की पावर 1 कितना होता है, ये 2 होता है। 2 की पावर 2 कितना होता है, 4 होता है। 2 की पावर 8 कितना होता है, 2 की पावर 3 कितना होता है, 8 होता है। और साथ ही साथ 2 की पावर 4 कितना होता है, तो आप कहेंगे यहाँ पे 16 होता है। बट क्योंकि हम यूनिट डिजिट की बात कर रहे हैं तो 16 में से हम इस डिजिट को ना लेके 6 को लेते हैं। तो इस तरीके से पूरी टेबल आपकी तैयार की गई है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा क्या हमें पेपर के लिए पूरी टेबल याद करनी है, तो मेरा आंसर होगा नहीं, आपको पूरी टेबल से मतलब नहीं है, आपको बस ये याद रखना है कि ये जो भी आपके नंबर हैं, जैसे कि ए यहाँ पे दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, इनकी साइक्लिसिटी क्या है। साइक्लिसिटी का मतलब क्या है कि यहाँ पे जैसे दो की पावर एक कितना दिया है, दो। अब ये जो दो है ये कितने के बाद रिपीट होगा, तो दो की पावर चार के बाद फिर से ये दो रिपीट होता है। अब इस चीज़ को समझाने के लिए यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए एक उदाहरण लिख रही हूँ। दो की पावर एक कितना होगा तो आप कहेंगे दो होगा, दो की पावर दो कितना होगा तो आप कहेंगे चार, दो की पावर तीन कितना होगा तो आप कहेंगे आठ, दो की पावर चार कितना होगा तो आप कहेंगे यहाँ पे सोलह, और दो की पावर पाँच कितना होगा तो आप कहेंगे बत्तीस। तो देखिए ये जो दो है ये फिर से यहाँ पे दो रिपीट हुआ है और ये आपके चार के बाद रिपीट हुआ है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे दो की साइक्लिसिटी क्या होगी, चार। आपको बस ये याद रखना है, बीच की चीजें याद नहीं रखनी है। इसके अलावा तीन की साइक्लिसिटी क्या होती है, तीन की साइक्लिसिटी भी आपकी क्या होती है, चार। इसके अलावा चार की साइक्लिसिटी क्या होगी, यहाँ पे होगी दो। साथ ही साथ यहाँ पे पांच की साइक्लिसिटी, अब देखिए पांच तो हर किसी में आ रहा है तो पांच एक ही बार में रिपीट हो रहा है, इसलिए यहाँ पे होगा एक। इसके अलावा छः भी आपका हर किसी में रिपीट हो रहा है तो छः की साइक्लिसिटी भी आपकी एक। इसके अलावा सात की साइक्लिसिटी आपकी चार, आठ की साइक्लिसिटी चार और नौ की साइक्लिसिटी यहाँ पे दो, क्योंकि देखिए नौ के बाद यहीं पे नौ आपका रिपीट हो रहा है तो इसलिए यहाँ पे दो आया। जैसा कि मैंने कहा कि ये आपको याद रखना और क्या याद रखना है, सिर्फ ये नंबर और इनकी साइक्लिसिटी आपको यहाँ पे याद रखनी है। और अगर आपने ये याद रख लिया और साथ में एक छोटा सा कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट को मैं तब आपके साथ यूज़ करूंगी जब मैं ये दूसरा क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगी। I hope जितना मैं ये समझा पाई हूँ आपको ये क्लियर हुआ होगा। अगर आप अपने शॉर्ट नोट्स बना रहे हैं तो डायरेक्ट इसके बाद आप ये भी लिख सकते हैं, और कैसे भी आप याद रखिए कि दो की साइक्लिसिटी चार होती है, तीन की चार होती है, चार की दो होती है, पाँच की एक होती है। बस इतना सा याद रखिए, इस तरीके के हैवी से हैवी बड़े से बड़े क्वेश्चन को आप कर पाएंगे। तो चलिए सीधा मैं आपको अब क्वेश्चन की तरफ लेके चलती हूँ। तीन से चार क्वेश्चन आपको अगर मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगी, इसके बाद आपके यूनिट डिजिट से रिलेटेड कैसे भी क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। बस यहाँ पे डिपेंड करता है कि आप कितनी प्रैक्टिस करते हैं, इस हिसाब से आपकी स्पीड तैयार हो जाएगी। तो चलिए अब डायरेक्ट हम यहाँ पे क्वेश्चंस को हल करते हैं। अब अगर एग्जाम में आपके सामने कोई भी क्वेश्चन दिखता है तो वो इस तरीके का आपका दिखता है। अब आपको ऐसे क्वेश्चंस को देखते ही घबराना नहीं है और थोड़ी सी स्पीड अपनी अच्छी खासी रखनी है, लास्ट नंबर को देखना है। अगर मैं आपसे पूछूं इसमें लास्ट नंबर क्या है तो आप कहेंगे तीन और इसमें लास्ट नंबर क्या है चार। अब देखिए तीन और चार की साइक्लिसिटी क्या है, तीन की साइक्लिसिटी क्या होती है चार होती है, जबकि चार की साइक्लिसिटी क्या होती है दो होती है। तो एक एक करके करते हैं। तीन की साइक्लिसिटी क्या है, जैसा कि मैंने कहा तीन की साइक्लिसिटी है चार। इसका मतलब ये है जो इसकी साइक्लिसिटी होगी, यानी कि इसकी साइक्लिसिटी कितनी है चार है, इस चार को आपको भाग करना है इसके पावर से। तो फटाफट अगर आप इसे भाग कर दें तो यहाँ पे कितना बचेगा, चार, पाँच, छः, सात, यहाँ पे बचेगा तीन और यहाँ पे बचा आपका एक। यह आपका यहाँ एक नीचे हमने उतार दिया। अब देखिए इसके बाद ये कितने बार में जाएगा, ये सात बार में जाएगा, आपका यहाँ पे आ जाएगा अट्ठाईस। अब इसके बाद अगर आपको इसको माइनस करना है तो ये बन जाएगा आपका ग्यारह, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो यहाँ पे रिमाइंडर आपका कितना बच गया, और यहाँ पे रिमाइंडर आपका बच गया यहाँ तीन। अब देखिए मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे डिटेल में हल कर रही हूँ, आपको एग्जाम में इस तरीके से सॉल्व करना है कि आपका टाइम यहाँ पे बचे। अब आपको यहाँ पे इसके बाद एक छोटा सा कॉन्सेप्ट लिखना है एल आर। एल आर पे ही ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपका छुपा हुआ है। एल है लास्ट नंबर, इसका लास्ट नंबर क्या है, इसका लास्ट नंबर है आपका तीन। आर यहाँ पे क्या है, आर जो आपका यहाँ पे शेष बचा, तो एल आर से आपका आंसर आ जाएगा तीन की पावर तीन मतलब क्या होता है सत्ताईस, और सत्ताईस के हिसाब से इसका लास्ट नंबर क्या है, इसका लास्ट नंबर है सात, तो सात ही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। मैंने कैसे इस क्वेश्चन को हल किया, मैंने सबसे पहले देखा कि लास्ट नंबर क्या है, तो आप कहेंगे लास्ट नंबर है तीन, तीन की साइक्लिसिटी क्या हो गई, तो तीन की साइक्लिसिटी हो गई चार, चार से इसकी पावर को आप भाग कर देंगे, जो आपका शेष बचेगा उसको आप याद कर लीजिए। एल आर आपका सूत्र है, एल आर में एल क्या है लास्ट नंबर और आर क्या है जो इसका शेष बचा। तो इस तरीके से आप किसी भी बड़े से बड़े नंबर की साइक्लिसिटी यहाँ पे देख के आप इसका यूनिट डिजिट निकाल सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो सत्ताईस ना होके सात होगा। क्यों? क्योंकि आपको क्या निकालना है, यूनिट डिजिट। एक और क्वेश्चन देखिए, इसकी अगर लास्ट नंबर को अगर हम देखें तो इसका लास्ट नंबर क्या है, इसका लास्ट नंबर है चार, चार, चार की साइक्लिसिटी क्या हो जाएगी दो। तो इस बारी हमें भाग किससे करना है, दो से भाग करना है, और दो से अगर आप चार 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 को भाग करेंगे तो आपको इतना जरूर क्लियर हो रहा है कि ये पूरा का पूरा भाग हो जाएगा। अब जिस केस में पूरा का पूरा भाग हो जाए उस केस में क्या करना है, अब इस केस में रिमाइंडर क्या बचा, रिमाइंडर आपका बचा यहाँ पे जीरो। तो देखिए जीरो रिमाइंडर का केस मैंने यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है। अगर किसी भी केस में रिमाइंडर आपका क्या बचे, शेष आपका बचे यहाँ पे जीरो, और इसका लास्ट नंबर क्या है, एल क्या है इसका लास्ट नंबर चार। तो देखिए यहाँ पे आपके केस वाइज इस चीज को विभाजित किया गया है। अगर रिमाइंडर आपका क्या हो, रिमाइंडर आपका हो जीरो और एल अगर आपका चार हो, एल अगर आपका चार हो यानी कि एल आपका दो चार छः आठ में से कोई भी हो, तो आपकी सीधा यूनिट डिजिट उस क्वेश्चन का क्या आ जाएगा, यूनिट डिजिट आ जाएगा आपका छः। अगर किसी क्वेश्चन में आपका जो एल है वो तीन सात या नौ हो तो उस केस में यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा, एक। आपको बस ये नंबर, इनकी साइक्लिसिटी और इतना याद रखना है, यूनिट डिजिट के कोई भी क्वेश्चन आप आसानी से हल कर पाएंगे।
I hope ये दोनों टाइप आपके क्लियर होंगे। दो और क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं, फिर एक क्वेश्चन मैं आपको एक होमवर्क क्वेश्चन के फॉर्म में दूंगी, उसका यूनिट डिजिट आपको कैलकुलेट करके बताना होगा। चलिए हम लोग उस तरीके के प्रश्नों को देखते हैं जो कि आपके पेपर के सेट में यहाँ पे पूछा जाता है। अब देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपके क्वेश्चन को तैयार किया जाता है और कहा जाता है कि इन केसेस में आपको यूनिट डिजिट को निकालना है। अब कहीं ना कहीं ये तो आपकी कैलकुलेशन पे है कि आप कैलकुलेशन कितना यहाँ पे फास्ट कर पाते हैं। सबसे पहले ये लास्ट लास्ट नंबर दोनों का देख लीजिए, दोनों का लास्ट लास्ट नंबर क्या है, चार, और चार की साइक्लिसिटी क्या होती है, दो, यानी कि इन दोनों की पावर को हमें क्या करना है, किससे भाग करना है, दो से भाग करना है। तो फटाफट आप यहाँ पे इसे भाग करने लग जाइए। आपको देख के यहाँ पे क्लियर हो रहा होगा कि ये पहले भाग में तो आपका जो रिमाइंडर है वो कितना आएगा, इसमें रिमाइंडर आपका जीरो वाला केस आ जाएगा। रिमाइंडर जीरो का केस आते ही आपको नीचे यहाँ पे ध्यान रखना है। अब इसके अलावा अगर हम इस केस में देखें तो इस केस में आपका शेष जो है, रिमाइंडर जो है आपका वो ज़ीरो नहीं आएगा, ज़ीरो नहीं आएगा, एक यहाँ पे रिमाइंडर जो है, शेष जो है यहाँ पे बच जाएगा। अब इसके बाद आपको करना क्या है, इस केस में आपका एल क्या है, एल आर याद रखना है। एल क्या है आपका यहाँ पे कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है आपका चार, चार की पावर यहाँ पे आपके रिमाइंडर क्या है, जीरो। जीरो रिमाइंडर के केस में अगर आपका एल अगर आपका यहाँ पे चार होता है तो इसका यूनिट डिजिट क्या हो जाता है, इसका यूनिट डिजिट सीधा हो जाता है आपका छः। ये आपको याद रखना पड़ेगा, क्वेश्चन आसानी से आपके हल हो पाएंगे। अब इस केस में आपका एल क्या है, एल यहाँ पे भी आपका क्या है, एल आपका है चार, और जो रिमाइंडर आया वो कितना आया आपका एक। रिमाइंडर एक का मतलब है इसको आप हल करेंगे तो आपको पता है कि चार की पावर एक कितना होता है, तो आप कहेंगे चार। तो इस केस में तो यूनिट डिजिट भी आपका कितना हो जाएगा चार। अब क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट नहीं हुआ क्योंकि इन दोनों को क्या करना है, इन दोनों को आपको जोड़ना है। तो देखिए जोड़ने के लिए मैंने क्या किया, छः में अगर हम चार जोड़ेंगे तो छः में चार जोड़ के आपका आएगा यहाँ पे दस। क्योंकि इस केस में भी आपको क्या निकालना है, इस केस में भी आपको यूनिट डिजिट निकालना है, तो यूनिट डिजिट इसका कितना हो जाएगा आपका जीरो। तो इस तरीके से आप सॉल्व करेंगे। देखिए एक ही क्वेश्चन में एक जीरो रिमाइंडर केस वाला आ गया जिसके लिए आपको नीचे देखना है। इस केस में आपका रिमाइंडर जो भी होगा वो पावर बना देंगे। जैसे कि अब आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे, जैसे कि अगर इसकी पावर यहाँ पे क्या होती, इसकी पावर दो होती, तो चार की पावर दो मतलब चार का स्क्वायर कितना होता है, फोर फोर जा होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन का मैं सिक्स लेती यहाँ पे, छः जोड़ती यहाँ पे। अगर फोर की पावर अगर मान लीजिए यहाँ पे एक है तो एक के केस में तो हमने यहाँ पे क्या लिया, एक के केस में हमने यहाँ पे सीधा का सीधा आपका चार ले लिया। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे हल करना होता है। एक क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें भी आप पहले तो इनका ये देख लीजिए, इस केस में आपके एल क्या है, इसके में डिवाइड करके आप फटाफट आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि इस क्वेश्चन का यहाँ पे आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या यूनिट डिजिट आपका इसका रहने वाला है। I hope unit digit को कैसे हल करते हैं और यूनिट डिजिट के लिए क्या ट्रिक है आपको ये क्लियर हुआ होगा।
छोटे से बेसिक से क्वेश्चन से स्टार्ट करके आप देखिए जितने ज़्यादा क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपका कॉन्सेप्ट यहाँ पे बिल्टअप होता रहेगा। और इस तरीके का क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन मैंने आपके साथ डिस्कस किया ये भी आपका प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है। I hope ये कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा और एक नंबर आप इस वीडियो को देखने के बाद यहाँ से श्योर करके जा रहे हैं। मैं यहाँ पे स्क्रीन से हट जाती हूँ ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आप चाहें तो। इस वीडियो में इतना ही। इसके अलावा इसी तरीके से DSSSB की जनरल इंग्लिश की, मैथ्स की, बाकी सब्जेक्ट की भी आपकी वीडियोस आते रहेंगी जो कि आपको PRT, TGT, PGT तीनों पोस्ट में आपको मदद करेगी। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.